Hello friends, welcome back to my channel Pratima's life and living और मैं हूं प्रतिमा। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूं अपना DRESSING TABLE ORGANIZATION video. मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से अपने DRESSING TABLE को ऑर्गेनाइज करके रखा हुआ है, तो चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे आप हिट करिए और उसके बाद आपको नोटिफिकेशन बेल दिखेगी, आप उसे भी हिट करिए ताकि मेरी सारी वीडियोस आप देख सकें।
इससे पहले कि ये वीडियो मैं शुरू करूं, मैं आप सभी को बहुत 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 thanks बोलना चाहती हूँ मेरी वीडियोस को इतनी हाइट पर पहुंचाने के लिए, specially kitchen cleaning and organization decor videos को। तो फिर से एक बार आप सभी को thank you so much और चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं।
सो फ्रेंड्स, ये है मेरा बेडरूम और बेडरूम में मैंने इस स्लीक से वार्डरोब में एक तरफ अपने कपड़े रखे हुए हैं और एक तरफ मैंने अपना DRESSING बनवा के रखा है, क्योंकि मैं ऐसा चाहती थी कि बाहर से कोई भी सामान ना दिखे जो भी मैं अपने DRESSING में रखूं। तो मैंने उसको इस तरीके से बनवाया कि इसमें काफ़ी शेल्फ्स मैंने अंदर डलवाए हैं और अराउंड 5 शेल्फ्स हैं इसमें ऊपर, और ऊपर से कांच लगा हुआ है ताकि अंदर का कोई भी सामान ना दिखे। और काफ़ी डेप्थ है शेल्फ्स में, आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा डेप्थ वाले मैंने शेल्फ्स बनवाए हैं ताकि मैक्सिमम मैं सामान इसमें रख सकूं। और नीचे मैंने 3 ड्रॉर्स बनवाए हैं, 2 जो हैं वो एक जैसे ड्रॉर हैं, छोटे हैं, और जो नीचे है सबसे वो काफ़ी बड़ा ड्रॉर है। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं सबसे फर्स्ट शेल्फ़, और वो ऊपर का शेल्फ़ है। तो इसमें मैंने ऑयल रखा हुआ है एक कंटेनर में। ये जो कंटेनर है ये भी मिठाई के साथ आता है, आप जानते होंगे। और इस बॉक्स में रखा हुआ है मैंने कुछ बैंड्स, क्योंकि ये बैंड्स मैं कभी-कभी यूज़ करती हूँ, और जो रेगुलर वाले बैंड्स हैं वो मैंने नीचे रखे हैं, वो मैं अभी आपको बताऊँगी। पीछे रखा हुआ है मैंने टिश्यू रोल, ये एक्स्ट्रा टिश्यू रोल है। और उसके पीछे एक बॉक्स देख रहे हैं, उसमें मैंने परांदे वगैरह जो डांस में चाहिए रहते हैं वो मैंने रखे हुए हैं। इधर मेरा हेयर ड्रायर है, वो भी मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ। और इधर कुछ टिश्यूज़ रखे हुए हैं, जब भी हमें चाहिए होते हैं हम लोग यहाँ से निकाल लेते हैं। तो इसी तरीके से मैंने अपना फर्स्ट शेल्फ जमा के रखा है, जिसमें से मैं बहुत ही कम बार सामान निकालती हूँ। Now let's move to the next shelf, means second shelf. And second shelf में मैंने रखे हुए हैं परफ्यूम्स एंड डिओस। फ्रेंड्स, यहाँ मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ कि 2 से 3 परफ्यूम ऐसे हैं जो गिफ्ट किए हुए हैं और उनका फ्रेगनेंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, वो हम लोग लगाते नहीं हैं, तो उनको मैं पीछे साइड रखती हूँ और उन्हें मैं रूम फ्रेशनर की तरह यूज़ कर लेती हूँ, उनको फेंकती नहीं हूँ बिल्कुल भी। अगर आपके पास भी ऐसे कोई परफ्यूम है तो आप इस तरीके से रख सकते हैं, उनको रूम फ्रेशनर बना सकते हैं जो एक्सपायर्ड हो गए या फिर जो आप लगाते नहीं हैं।
बाकी सारे परफ्यूम्स हम तीनों यूज़ करते हैं जो आप देख रहे हैं। So friends, moving to the next shelf यानी कि थर्ड शेल्फ। और थर्ड शेल्फ में मैं अपने सारे मॉइस्चराइज़र रखती हूँ। बहुत ही लिमिटेड सामान मैं यूज़ करती हूँ, ज़्यादा स्टफ़ मैं ख़रीदती नहीं हूँ। तो जो भी सनस्क्रीन, पाउडर या जो भी लोशंस मैं यूज़ करती हूँ वो मैं यहाँ रखती हूँ। एक शेल्फ़ ऑर्गेनाइज़र मैंने लिया था जिसमें मैं अपनी लिपस्टिक्स वगैरह रखती हूँ। बहुत ही चीप रेट में मिल गया था मुझे डी मार्ट से। तो वहाँ पर मैं अपने फाउंडेशन रखती हूँ, अपने लाइनर्स रखती हूँ और जो भी ब्रशेज़ हैं वो मैं वहीं पे रखती हूँ, ताकि एक ही छोटी सी जगह पर बहुत सारा सामान बन जाए। तो जैसे कि आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर मैंने काजल पेंसिल वगैरह भी रखी हुई है और बहुत ही ईजीली मिल जाएगा ये आपको कोई भी मॉल में। तो ये आप देख सकते हैं एक ब्रश का मैंने एक पाउच रखा हुआ है। इस पाउच के अंदर ही मैं हमेशा अपने ब्रशेज़ रखती हूँ और जब भी अपने ब्रशेज़ यूज़ करती हूँ उनको वॉश करके, उनको ड्राई करके और इसी में अच्छे से लगाकर और वापस मैं पाउच में रख देती हूँ। तो ऐसा मेरे पास एक और है, तो ये मैं हमेशा रेडी रखती हूँ और एक मैं अंदर रखती हूँ कभी ट्रैवल करने के पर्पज़ से, और तुरंत इसे उठा के अपने ट्रैवलिंग बैग में डाल लूँ और ले जाऊँ। तो इस तरह से मैं इस चीज़ को हैंडी रखती हूँ। और श्रिया की बेबी क्रीम और मेरे मॉइस्चराइज़र, सनस्क्रीन, लोशन वो सब मैं यहीं रखती हूँ, ताकि जब भी किसी को भी कुछ भी निकालना हो तो सामने दिखे और वो ईज़िली उस सामान को वहाँ से निकाल के वहीं वापस रख दे, तो वो फैलता भी नहीं है। और एक जो वाइट कलर की ट्रे आप देख रहे हैं उसमें मैंने अपना लिप बाम रखा हुआ है और बोरोलिन रखी हुई है, तो वो भी हमें बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली यूज़ हम लोग करते हैं, तो वो मैं सामने ही रखती हूँ। तो इस तरीके से मैंने अपना थर्ड शेल्फ जमा के रखा हुआ है। So friends, this is my fourth shelf और यहाँ पर मैंने अपनी सारी मैचिंग की ज्वेलरी रखी हुई है, आर्टिफिशियल है सारी। तो ये जो आप बॉक्सेस देख रहे हैं गोल गोल, इसमें मैं अपनी टिक टैक पिन्स ब्लैक कलर की जो भी मैं यूज़ करती हूँ वो मैं इसमें रखती हूँ, ताकि श्रिया जो है इसमें बार बार हाथ ना डाले। उसकी कोई भी क्लिप्स मैं इसमें नहीं रखती हूँ, नहीं तो वो सारी चीज़ें अपनी मिक्स कर लेती है। तो मैंने कुछ अपने अलग से बॉक्सेस बना के रखे हैं, उसमें मैं अपनी चीज़ें रखती हूँ। जैसे इसमें मैं जूड़ा पिन रखती हूँ और सारी जूड़ा पिन मैं इसी में रखती हूँ। हाँ, कभी कभी डांस के लिए श्रिया को चाहिए होता है तो मैं अपना उसको दे देती हूँ और लगा के वापस अपनी जगह पे ही रख देती हूँ। और ये जो बॉक्स है इसमें बहुत रेयरली जो मैं सामान यूज़ करती हूँ, जैसे कि स्टोन्स के नेकलेस वगैरह हैं, या फिर जब भी श्रिया को डांस में कुछ चाहिए रहता है तो वो मैं इसमें रखती हूँ। तो ये बॉक्स मैं सबसे नीचे रखती हूँ ताकि क्योंकि इसको रोज़ रोज़ तो यूज़ करना नहीं है, तो इसको सबसे नीचे रखती हूँ। और इसके ऊपर जो दोनों बॉक्स हैं, जूड़ा पिन वाला और टिक टैक पिन्स वाला, तो वो सबसे मैं ऊपर रखती हूँ। बाकी साइड में आप देख रहे होंगे कि जो ज्वेलरी के बॉक्सेस हैं वो ज्वेलरी बॉक्सेस मैं सारे इधर ही रखती हूँ। और ये खाली ट्रे है, इसमें मैं कभी भी कोई भी इयरिंग उतारती हूँ तो इसमें रख देती हूँ, ताकि जब भी टाइम मिले तो मैं सारे ज्वेलरी बॉक्सेस में अरेंज कर दूँ प्रॉपरली। तो नीचे के जो ज्वेलरी बॉक्स हैं वो ट्रांसपेरेंट हैं, मुझे पता है किसमें मैंने क्या क्या रखा है। तो ब्लैक कलर की ज्वेलरी मैंने एक अलग बॉक्स में रखी है और जो बड़े जो इयरिंग हैं हल्के वाले वो मैंने इस बॉक्स में रखे हुए हैं। और देखिए आप, इसमें मैंने कुछ रिंग्स टाइप की जो थोड़े से बड़े होते हैं ना साइज़ के, वो मैंने इसमें रखे हुए हैं। और इसमें मैंने कुछ एथनिक टाइप के वेयर करती हूँ जो मैं सूट्स वगैरह, तो उसके लिए मैंने इसमें रखे हुए हैं सारे। नीचे कॉटन भी लगा दिया है ताकि वो ख़राब ना हो। तो कुछ तो मैं प्लास्टिक में डाल देती हूँ, कुछ मैं ऐसे लूज़ भी डाल देती हूँ, देख लेती हूँ कि किसको कैसे रखना है। बाकी ये जो बॉक्स है इसमें मैं ब्लैक कलर की ज्वेलरी रखती हूँ, ब्लैक एंड गोल्डन। जब भी कुछ इसके कॉम्बिनेशन में पहनना होता है तो यहाँ से निकाल लेती हूँ। सिमिलरली ये जो लास्ट आप बॉक्स देख रहे हैं बड़ा सा, तो इसमें भी मैं अपनी सारी ज्वेलरी रखती हूँ, जो भी मिक्स एंड मैच करके पहननी है वो सब मैं इसी में रखती हूँ। साइड में जो आप बॉक्सेस देख रहे हैं उसमें भी मैं ज्वेलरी ही रखती हूँ। और सामने आप बहुत सारे ज्वेलरी के छोटे-छोटे क्यूट से बॉक्सेस देख रहे होंगे, वो सब मुझे जो है गिफ्ट में मिले थे। तो ये चूड़ी का बैंगल का बॉक्स था, इसमें मैंने अपने कुछ छोटे-छोटे इयरिंग डाल रखे हैं। और इसमें ये जो दूसरा बॉक्स है इसमें भी इयरिंग ही डाले हैं मैंने। ये थोड़े स्टोन वाले हैं, जो स्टोन्स के मैं अलग रख लेती हूँ ताकि मुझे पता रहे कि स्टोन वाले इयरिंग कहाँ मैंने रखे हुए हैं। तो इस टाइप के जो बॉक्सेस हैं बहुत काम आते हैं, ये कभी भी आप इनको फेंकिए मत। अगर चूड़ी के साथ आपके पास भी हैं तो इनमें आप इयरिंग्स बहुत अच्छे से रख सकते हैं और ट्रैवल करने के टाइम पे ना इसको आप अपने साथ भी ले जा सकते हैं। तो ये जो सबसे कॉर्नर वाला ज्वेलरी का जो केस है उसमें मैंने इयरिंग रखी हुई है सिल्वर कलर की। इसमें मैंने जो है रिंग्स रखी हुई हैं गोल्डन सिल्वर, जो भी मैचिंग के हैं वो थोड़े ही बहुत मैं यूज़ करती हूँ, वो सब मैं इसी में रखती हूँ, लिमिटेड सामान। और ये वाले में मैं टॉप्स रखती हूँ क्योंकि टॉप्स मैं अलग रखती हूँ, मिक्स ना हो सब चीज़ों में। और सबसे लास्ट वाले में मैं रखती हूँ जो सिंपल एक चेन होती है ना पेंडेंट वाली, वो मैं इसमें रखती हूँ। सिंपल पेंडेंट जैसे आप ये देख रहे हैं, एक पेंडेंट है इसमें, इसी टाइप से छोटे बारीक बारीक जो चेन होती हैं वो मैं इसमें रखती हूँ ताकि मुझे पता रहे कि मैंने पतली वाली चेन कहाँ रखी है, तो उसका मैंने अलग से एक बॉक्स बना के रखा हुआ है। बाकी पीछे जो आप देख रहे हैं बॉक्स, उसमें भी मैंने ज्वेलरी ही रखी है, वो थोड़ा डांस वांस के हिसाब से है श्रिया की, तो वो मैं पीछे ही रखती हूँ। तो इस टाइप से मैंने अपना फोर्थ शेल्फ जमा के रखा हुआ है फ्रेंड्स।
चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं सबसे लास्ट शेल्फ यानी कि फिफ्थ शेल्फ। और फिफ्थ शेल्फ में मैंने एक रैक रखा हुआ है, ये भी मैंने डीमार्ट से ख़रीदा था। और इसमें मैं टॉप जो शेल्फ है उसको खाली रखती हूँ ताकि कभी भी ज्वेलरी बाहर से जो भी मैं पहन के आती हूँ उसको मैं उतार के ऊपर रख दूँ और जब भी मुझे टाइम मिले तो उसको मैं प्रॉपर प्लेस पे रख दूँ। तो फर्स्ट शेल्फ तो मैं हमेशा खाली रखती हूँ। और ये जो शेल्फ है ना, ये बहुत ही अच्छा है, फर्म है एकदम। आप भी इसको ले सकते हैं, बहुत महंगा भी नहीं है। I think 200 220 में मैंने इसको ख़रीदा था डीमार्ट से। तो ये जो है ये मुझे काफ़ी काम आया क्योंकि पहले इसमें काफ़ी डेप्थ है ना, तो इसमें बहुत सारा सामान मैं रख नहीं पाती थी और बॉक्सेस के ऊपर रखती थी, तो पहले बॉक्स निकालो फिर उसमें से सामान निकालो, थोड़ा डिफ़िकल्ट होता था। तो ये रख लिया और इसमें मैंने छोटे-छोटे बिंदी के डब्बे रखे हुए हैं जैसे कि आप देख रहे हैं। तो इसमें मैं रखती हूँ छोटे साइज़ की बिंदी और सारी कलरफुल बिंदी हैं, और उससे थोड़े बड़े साइज़ की मैं इस डिब्बी में रखती हूँ। तो सारी कलरफुल बिंदी मेरी एक तरफ रहती है और बीच में आप देख रहे हैं कि एक बिंदी का छोटा सा एक और डब्बा है। तो ज़्यादातर मैं इस डब्बे को यूज़ करती हूँ क्योंकि इसमें जो बिंदियाँ हैं यही वाली मैं रेगुलर यूज़ करती हूँ बिंदी, तो ये मैं सामने रखती हूँ। और इसके पीछे आप देख रहे होंगे एक सिंदूर की क्यूट सी डिब्बी रखी हुई है, इसमें मैं सिंदूर रखती हूँ। तो ये मेरा पीछे हमेशा ऐसे ही रखा रहता है। तो बेसिकली मैं इसी तरीके से अपना सामान रखती हूँ और हाथ भी मेरा वहीं जाता है। अब इसमें रखा हुआ मैंने मंगलसूत्र, और ये कभी भी साड़ी वाड़ी हम पहनते हैं तो उसमें चाहिए रहता है, तो छोटी-छोटी डिब्बियों में मैंने अलग से करके रखा है कि इसमें मेरा बड़ा वाला मंगलसूत्र है जो मैंने जयपुर से ख़रीदा था, और इसमें मेरा जो है ये छोटे-छोटे मोती वाला मंगलसूत्र है, बड़ी चेन है। तो इस टाइप से मैं अलग करके सब चीज़ों को रखती हूँ ताकि मुझे ईज़िली मिल जाए और पता रहे कि हाँ इसमें ये चीज़ है और इसमें ये चीज़ है। जैसे कि ये ब्लू कलर की जो आप डिब्बी देख रहे हैं, इसमें मैंने ब्लू कलर का जो भी नेकलेस है वो सब मैंने इसमें रखा हुआ है, ताकि जब भी मुझे मिक्स एंड मैच करके पहनना हो तो मुझे पता हो कि हाँ ब्लू कलर की ज्वेलरी मेरी यहाँ पर रखी हुई है। तो इस टाइप से मैं डिब्बियों में रखना पसंद करती हूँ क्योंकि मुझे ये थोड़ा कन्वीनियंट लगता है। और इसके नीचे भी एक डिब्बी रखी है, उसमें भी मैंने मंगलसूत्र ही रखा हुआ है, क्योंकि ये जो दो मंगलसूत्र है ना, ये मुझे मतलब गिफ्ट में मिले थे और दो मैंने जयपुर से ख़रीदे थे। तो ये मैं यहीं हमेशा रखती हूँ। और फ्रेंड्स ये मेरा एक दिन का या कुछ महीनों का सामान नहीं है, ये काफ़ी टाइम से इकट्ठा हो रहा है। तो आप सोच रहे होंगे कि इतना सारा सामान कैसे हो गया, तो काफ़ी टाइम हो गया शादी को, तो तब से इकट्ठा है। इसमें पिन्स रखी हुई हैं जैसा कि आप देख रहे हैं, ये साड़ी पिन है जो मैं अक्सर यूज़ करती हूँ, और जो एक्स्ट्रा पिन्स हैं वो मैं इसमें रखती हूँ। हालांकि ये तो लिपस्टिक का केस है, मुझे किसी ने दिया था, बट मैं इसको पिंस में ही यूज़ करती हूँ। सबसे नीचे के शेल्फ में आप देख रहे होंगे टिश्यू पेपर रोल रखा हुआ है, तो वो मैं यहीं रखती हूँ। और एक ये जो छोटा सा डिब्बा है इसके अंदर मैं कॉटन थोड़ा सा निकाल के रखती हूँ। बाकी जो एक्स्ट्रा कॉटन है वो मैं अभी बताऊँगी कि मैं वो कहाँ रखती हूँ। जो बल्क में मैं ख़रीदती हूँ वो मैं नीचे रख देती हूँ। बाकी बगल में आप देख रहे होंगे कि ये विटामिन ई के कैप्सूल हैं, ये बहुत अच्छे होते हैं स्किन केयर के लिए या फिर हेयर केयर के लिए, तो वो भी मैं यहाँ रखती हूँ। और इधर मैं रखती हूँ अपना ईयरबड्स और कुछ नेल पेंट्स जो मैं यूज़ करती हूँ, और श्रिया और मेरी हम दोनों की कॉमन जो नेल पेंट्स हैं वो मैं यहीं रखती हूँ। इसमें नेल कटर रखा हुआ है ताकि कभी भी नेल कटर चाहिए हो तो निकाल लें, और यहाँ पर नेल पेंट रिमूवर रखा है। अब चलते हैं सबसे नीचे और यहाँ पर देखते हैं एक मेरा ज्वेलरी बॉक्स है बहुत क्यूट सा, और इसमें मैं अपने इयररिंग्स रखती हूँ। जब भी मैं बाहर से आती हूँ तो अपनी इयररिंग्स उतार के इसी में रख देती हूँ, और फिर जब भी मुझे समय मिलता है तो उसको जगह पर रख देती हूँ। आप देख रहे होंगे बहुत सारी इयररिंग इकट्ठी हुई है, मुझे जगह पर रखनी है। चलिए ड्रॉर देखते हैं। तो ड्रॉर में मैंने कुछ ऑर्गेनाइज़र रखे हुए हैं, देखिए आप, करीबन 5, और वो मैंने सारे डी मार्ट से ख़रीदे थे। तो कॉर्नर वाले में मैं क्लिप्स रखती हूँ, ये सारी श्रिया की क्लिप्स हैं, क्योंकि ये DRESSING मैं और श्रिया और मेरे हस्बैंड हम तीनों यूज़ करते हैं, तो सारा हम तीनों का सामान एक ही जगह मैं रखती हूँ। इसमें कुछ कलरफुल बैंड्स हैं, ये उसके स्कूल के बैंड्स हैं ब्लैक वाले, और ये जो ब्लैक कलर के बैंड्स हैं ये मैं यूज़ करती हूँ। तो इस टाइप से मैंने बैंड्स के लिए अलग से एक ऑर्गेनाइज़र रखा हुआ है, उसी में मैं सारे बैंड्स रखती हूँ। जो थर्ड वाला जो देख रहे हैं आप, उसमें मैं छोटे छोटे क्लचर्स रखती हूँ, जो पैक पिन या इस टाइप से हम यूज़ करते हैं बालों में, वो सारी छोटी छोटी क्लिप्स। ज़्यादातर ये सारी तो श्रिया यूज़ करती है, बस ये एक गोल्डन जो है वो मैं यूज़ करती हूँ, तो वो मैं इसी में रखती हूँ। और इसके बाद वाला जो है ये मेरे सारे क्लचर्स हैं, वो भी मैं यहाँ रखती हूँ। 2-3 जो मैं हमेशा यूज़ करती हूँ मैं यहाँ रखती हूँ। बाकी कॉर्नर में हम तीनों के कोम रखे हुए हैं। सबसे पीछे आप देख रहे होंगे एक बॉक्स रखा है, इसमें मैं बिंदी रखती हूँ जो मैं यूज़ करती हूँ, जैसे कभी-कभी साड़ी पहन के कहीं गए या मतलब डेली में कह सकते हैं कि डेली में मैं यूज़ करती हूँ। बाकी जो मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ शादी वादी में, वो सारी बिंदी मैं नीचे रखती हूँ एक बॉक्स में, वो मैं अभी आपको बताऊँगी। और ये वाला जो बॉक्स है वो मैं खाली ही रखती हूँ, उसमें मेरा कोई भी सामान नहीं है। तो इस तरीके से ये छोटा वाला फर्स्ट ड्रॉअर मैं जमा कर रखी हुई हूँ। अच्छा, एक चीज़ और मैं बता रही थी आपको कि ये शेल्फ जो मेरा है उसके नीचे मैं शेल्फ लाइनर ज़रूर लगाती हूँ। देखिए आप, मैं आपको दिखाती हूँ। शेल्फ लाइनर आप ज़रूर लगाइए, लेकिन रबर वाला लगाइए। ये क्या करता है कि ऊपर आपने जो भी सामान या जो भी ऑर्गेनाइज़र रखा है उसको हिलने नहीं देता। तो इस टाइप का रबर का जो रबर का जो शेल्फ लाइनर मिलता है ना, वो आप मार्केट से ख़रीद लीजिए और उसको अपने शेल्फ के अकॉर्डिंग कट करके इसमें लगा दीजिए। तो जब भी आप इसे खोलेंगे बंद करेंगे तो कोई भी सामान हिलेगा नहीं। लास्ट शेल्फ जो है छोटा वाला, उसमें श्रिया के सारे बैंड्स हैं और इसके अंदर मैंने इसका कुछ ब्रेसलेट्स वगैरह रखे हुए हैं जो श्रिया हमेशा यूज़ करती है। और कॉर्नर वाले डिब्बे में कुछ नेल आर्ट के सामान हैं और जो भी पेडिक्योर में यूज़ करती हूँ उसका सामान उसमें रखा हुआ है। मैं आपको दिखाती हूँ, जैसे कि ये देखिए, ये नेल आर्ट में हम लोग यूज़ करते हैं, आर्टिफिशियल नेल्स हैं ये, एक रेज़र है और जो भी पेडिक्योर में यूज़ करती हूँ छोटा सा ये पैक, इसमें सिज़र और ये सब चीज़ें हैं जो पेडिक्योर में यूज़ करते हैं, वो सब चीज़ें मैं इसमें इस छोटे से बॉक्स में रखती हूँ। फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं है कि हम बहुत महंगे ऑर्गेनाइज़र्स ख़रीदें और तभी हमारी चीज़ें ऑर्गेनाइज रहेंगी। आपके पास जो भी अवेलेबल चीज़ें हैं आप उसमें अच्छे से जमा के चीज़ों को रख सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने अपना 1 लाख का मेरे हस्बैंड ने मुझे गिफ्ट किया था, तो वो मैंने इसमें रखा हुआ है क्योंकि मैं किसी और के साथ इसको रख नहीं सकती हूँ, ये बहुत जल्दी ब्रेक हो सकता है, तो इसे मैं अलग से एक बॉक्स में रखती हूँ। और ये है मेरी सारी बिंदियाँ जो मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ, जो कभी शादी वादी में या कभी कोई ओकेजन पे मैं इसको यूज़ करती हूँ, तो वो सारी बिंदियाँ जो हैं, डिज़ाइनर बिंदी हुई या एक्स्ट्रा बिंदी हुई, वो सारी मैं इस बॉक्स में रखती हूँ। नीचे जो आप बॉक्स देख रहे हैं वो भी ट्रांसपेरेंट बॉक्स है और ये बॉक्स आपको इजीली कहीं भी मार्केट में मिल जाएगा। इस टाइप के बॉक्सेस आप ले लीजिए। इसमें मैंने अपनी ज्वेलरी रखी हुई है और इसमें श्रिया की और मेरी, हम दोनों की कॉमन ज्वेलरी रखी है, बोर और नेकलेसेस जो भी हैं, जो भी गरबे में यूज़ करते हैं, इस टाइप की जो ज्वेलरी होती है ना, वो सारी मैं इसमें रखती हूँ ताकि इजीली मिल जाए। और इनको हमें रोज़ रोज़ तो पहनना होता नहीं है, तो इसलिए मैं इसे नीचे रखती हूँ। जब भी इनको यूज़ करना हो तो निकालती हूँ, वापस इसको इसी में रख देती हूँ, बाहर कहीं इसको निकाल कर नहीं रखती हूँ। तो इस टाइप से ये दो बॉक्सेस मैंने एक के ऊपर एक रखे हुए हैं और क्योंकि मेरे शेल्फ में थोड़ी जगह है तो इस तरीके से मैंने इसको रखा हुआ है। और ये जो आप पाउच देख रहे हैं, इसमें मैंने जो भी जिपलॉक पाउचेस हैं वो रखे हैं, एक्स्ट्रा कॉटन रखा हुआ है, टूथब्रश, ऐसे पाउचेस, इस टाइप की चीज़ें जो ट्रैवल में यूज़ करती हूँ मैं, वो मैं यहाँ रख देती हूँ।
जैसे कि एक्स्ट्रा शॉवर कैप्स या फिर टूथब्रशेस, टूथपेस्ट, जो भी हमको ट्रैवल के दौरान चाहिए होता है तो वो मैं यहाँ से निकाल लूँ और तुरंत अपने बैग में डाल दूँ। और पीछे जो आप एक पाउच देख रहे हैं उसमें भी वही ट्रैवल का ही थोड़ा बहुत सामान रखा हुआ है। सबसे नीचे अगर हम देखें तो ये लंबा ड्रॉर है और इसमें रखे हैं मेरे बैंगल्स और चूड़ी, क्योंकि मेरे शादी में मेरी मम्मी ने मुझे हर साड़ी की मैचिंग के हिसाब से चूड़ियाँ दी थी, जैसे कि लाख की चूड़ी, मेटल की, कांच की। तो मेरी और श्रिया की हम दोनों की चूड़ियाँ इसी में रखी हैं। और मैंने बहुत महंगे ऑर्गेनाइज़र बिल्कुल नहीं रखे हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने शू के जो बॉक्सेस हैं उन्हीं को यूज़ किया है, उनको अच्छे से रैप करके। तो सारे जो बैंगल्स हैं और चूड़ियाँ हैं वो सब मैं देख पाती हूँ कि मुझे किसके साथ मिक्स एंड मैच करना है।
सो फ्रेंड्स, देखा आपने मेरा DRESSING TABLE, मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से उसको अच्छे से जमा के रखा हुआ है। आप भी अपना DRESSING TABLE आज ही ऑर्गेनाइज करें और अगर आज नहीं कर रहे हैं तो उसके लिए कुछ प्लानिंग कर लें। ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत महंगे ऑर्गेनाइजर्स यूज़ करें तभी आपका DRESSING TABLE ऑर्गेनाइज रहेगा। आर्ट तो तभी आता है जब आप कुछ बेसिक चीज़ों से अपनी चीज़ों को अच्छे से ऑर्गेनाइज कर सकें। तो फ्रेंड्स, होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ तो लाइक ज़रूर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो आप सभी से मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.